Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज इसी चैप्टर का मैं पार्ट टू स्टार्ट करने वाली हूँ। और कौन से चैप्टर का पार्ट टू स्टार्ट करने वाली हूँ? The Adventure of the Three Garridebs, जो आपकी English की 11th class की जो बुक है, इलेक्टिव बुक Woven Words, उसका चैप्टर नंबर फोर है। मैंने इस चैप्टर का पार्ट नंबर वन ख़त्म कर दिया है, और अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और पार्ट नंबर वन देख के आइए ताकि आप कनेक्ट कर पाए मेरे पार्ट टू के video से। ओके, जब हमने पार्ट वन एंड किया था तो हमने यहाँ पर एंड किया था कि शर्लॉक होम्स जो हमारे डिटेक्टिव हैं और डॉक्टर वॉटसन जो उनके पार्टनर हैं, वो किसके घर जाते हैं? वो नाथन गैरेडेब के घर जाते हैं ये देखने के लिए और उनकी आखिर ये मैटर है क्या, ताकि उनसे कुछ बातचीत करके उनको और इस केस के बारे में डिटेल्स मिले। तो अब हम यहाँ से जब स्टार्ट करेंगे तो हम देखेंगे कि कैसे वो लोग उनके घर पहुँचते हैं और फिर वहाँ क्या-क्या देखते हैं। तो It was twilight of a lovely spring evening, and even Little Ryder Street, one of the smaller offshoots from the Edgware Road, within a stone cast of old Tyburn tree of evil memory, looked golden and wonderful in the slanting rays of the setting sun. तो अब ये लोग कहाँ जा रहे हैं? नाथन गैरेडेब के घर में, जो कहाँ पर है? लिटिल राइडर स्ट्रीट में, इस लोकेलिटी में घर है। तो वो लोग वहाँ का वेदर और शाम का समय, छः बजे का जो समय है उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं कि ट्वाइलाइट का, यानी कि शाम के छः बजे के बाद सूर्यास्त के बाद का समय था, जिसमें हल्की हल्की सिर्फ सूरज की किरणें दिखाई दे रही थी। और एडवेयर रोड को क्रॉस करते जब वो लोग जा रहे थे तो उन्होंने रास्ते में एक टाइबर्न ट्री देखा जिसके साथ उनकी एक ईविल मेमोरी, एक बुरी याद जुड़ी हुई है। वहाँ पर वो जो ट्री था वो गोल्डन दिखाई दे रहा था और slanting rays of the setting sun, यानी डूबते हुए सूरज की जो किरणें हैं जो ऐसे डायगोनल शेप में उस ट्री के ऊपर आ रही थी, वो बहुत ज़्यादा वंडरफुल दिख रही थी उनको। The particular house to which we were directed was a large old fashion early Georgian edifice with a fat brick face broken only by two deep bay windows on the ground floor. तो जिस हाउस में विच दे वर डायरेक्टेड, यानी जिस नाथन गैरेडेब के घर ये लोग जा रहे थे, वो काफ़ी बड़ा था बाहर से, ओल्ड फैशन यानी पुराने ज़माने का बना हुआ था, अर्ली जॉर्जियन यानी जॉर्जियन नाम के एक किंग थे, एक रूलर थे, उस ज़माने के टाइम का ऐसा लग रहा था कोई घर बना हुआ है, कोई एडिफेस लग रहा था, यानी ऐसा लग रहा था कोई बड़ी सी बिल्डिंग है, कोई बड़ी सी इमारत बनी हुई है। मोटे मोटे ब्रिक्स यानी कि ईंटों से बनी हुई थी और जो विंडोज़ थी वो सिर्फ ग्राउंड फ्लोर पे थी, यानी बड़ी सी बिल्डिंग थी, बड़ी सी इमारत थी और दो बे विंडोज़, बे विंडोज़ ऐसी विंडोज़ होती हैं जो दोनों साइड से ऐसे खुलती हैं ऐसे करके, तो सिर्फ ग्राउंड फ्लोर पे दो बे विंडोज़ थी और पूरी बड़ी सी बिल्डिंग जो इमारत थी वहाँ पे एक भी विंडो या खिड़की नहीं थी।
It was on this ground floor that our client lived, and indeed the low windows proved to be the front of the huge room in which he spent his waking hours. तो यही इसी ग्राउंड फ्लोर पे इनका क्लाइंट यानी कि नाथन गैरेडेब रहता था और वो एक बहुत बड़ा रूम था और ये जो दो खिड़कियाँ हैं वो एंट्रेंस थी, उसी खिड़कियों से एंटर होके वो उस रूम के अंदर आए जहाँ पे वो अपने ये जो नाथन गैरेडेब है अपने वेकिंग आवर्स स्पेंड करता है, यानी जितना भी टाइम वो पूरे दिन में जागता है वो इस ग्राउंड फ्लोर पर ही स्पेंड करता है। Holmes pointed as we passed to the small brass plate which bore the curious name. जैसे ही वो लोग घर के अंदर जा रहे थे तो शर्लॉक होम्स ने जो बाहर जो नेम प्लेट लगी थी वो ब्रास प्लेट यानी कि ब्रास मेटल जो होता है उसकी नेम प्लेट लगी हुई थी, उस पर बोर यानी जड़ा हुआ था, गड़ा हुआ था एक क्यूरियस नेम, एक अजीब सा नाम। तो होम्स ने डॉक्टर वॉटसन को दिखाया कि देखो नाम देखो क्या लिखा है। Up some years Watson, he remarked, indicating its discoloured surface. It's his real name anyhow and that is something to note. तो यहाँ पे एक बहुत, अ, सुराग या एक कुछ, अ, प्रूफ मिला या कुछ, अ, उन्होंने चीज़ इकट्ठा करी कि शर्लॉक होम्स कहते हैं कि वॉटसन ये जो नेम प्लेट पे नाम लिखा हुआ है वो गैरेडेब्स ही लिखा हुआ है और देख के ऐसा लग रहा है कि नेम प्लेट का जो कलर है डिसकलर्ड सरफेस यानी बहुत पुरानी हो गई है, देख के ऐसा लग रहा है कि ये रियल है और सही नाम है, जो भी बंदा रह रहा है वो सच में ही गैरेडेब है और नेम प्लेट जो लगी हुई है वो भी सही लगी क्योंकि बहुत पुरानी नेम प्लेट है, यानी कि इंसान भी बहुत बूढ़ा है और नेम प्लेट भी काफ़ी पुरानी यानी काफ़ी दिन का है। तो ये इसका रियल नेम ही यानी जो गैरेडेब नाम लिखा है वो बिल्कुल सही है और ये बात नोट करने लायक यानी ध्यान में रखने लायक है। The house had a common stair and there were number of names painted in the hall, some indicating offices and some private chambers. तो अब घर में कहीं भी जाने की कॉमन स्टेयर थी यानी कि कॉमन सीढ़ियाँ थी, जहाँ भी जाना है आप उस सीढ़ियों की मदद से आप जा सकते हो। और अलग-अलग नाम पेंटेड थे लोगों के दीवारों पे, यानी कि एक ऐसा बड़ा सा हॉल था जहाँ पे अलग-अलग नाम थे और अंदर लोगों के रूम्स और चेम्बर्स थे, यानी वहाँ पे एक कोई फैमिली नहीं रहती, वहाँ पे कोई कुछ ऑफिसेस कुछ चेम्बर्स बने हुए हैं लोगों के। It was not a collection of residential flats, वो रेजिडेंशियल फ्लैट्स नहीं थे, यानी वहाँ पे फैमिलीज नहीं रहती थी, but rather the abode of Bohemia bachelors. Abode का मतलब क्या होता है? अ हाउस। ऐसा लग रहा था कि वो एक ऐसा अबोर्ड है, ऐसा घर है और किसका है? बोहेमिया बैचलर्स का। बोहेमिया मतलब people who are involve in arts. तो यूरोपियन के जो लोग जो आर्ट वगैरह में इन्वॉल्व रहते हैं और वो बैचलर्स थे, यानी शादीशुदा नहीं थे वो लोग, वो अपने अलग-अलग कमरों में ऐसे रहते थे। Our client open the door for us himself and apologized by saying that the woman in charge left at 4 o'clock.
हमारा जो क्लाइंट था नाथन गैरेडेब, उसने हमारे लिए जब दरवाज़ा खोला तो खुद ही खोला और बोला कि मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं खुद दरवाज़ा खोलने आया हूँ, क्योंकि जो मेरी वुमेन इंचार्ज यानी जो केयर टेकर है, घर का ध्यान व्यान रखती है, वो चार बजे ही चली गई और आप लोग तो अभी मेरे यहाँ छः बजे आए हो। Mister Nathan Garrideb prove to be a very tall. तो अब यहाँ पे नाथन गैरेडेब का अपीयरेंस डिस्क्राइब हो रहा है कि वो कैसा दिख रहा था। वो टॉल था, अ लूज जॉइंटेड यानी कि वो इतना बुढ़ा था कि उसका शरीर बहुत ज़्यादा लूज था। राउंड बैक्ड पर्सन यानी कि उसकी जो बैक थी वो राउंड थी, ऐसे पीठ निकली हुई थी। गॉन्ट एंड बाल्ड, गॉन्ट का मतलब क्या होता है? थिन पर्सन, बहुत पतला इंसान था। बाल्ड यानी कि टकला था, उसके शरीर पे बाल नहीं थे। Some sixty odd years of age, sixty, साठ साल के आसपास की उसकी कोई उम्र लग रही थी। He had a cadaverous face, और उनका चेहरा कैसा था? कैडेवरस यानी वेरी पेल, पीला पड़ा हुआ था चेहरा, बहुत पतला और बोनी, यानी पूरे शरीर पे, पूरे चेहरे पे सिर्फ हड्डियां दिख रही थी। With a dull dead skin of a man to whom exercise was unknown, और उसका जो चेहरा जो था पूरा बहुत डेड स्किन से भरा हुआ था और ऐसा इंसान लग रहा था कि इसने सालों से कभी एक्सरसाइज नहीं करी है। Large round spectacles and a small projecting goat's beard combined with its stooping attitude to give him an expression of peering curiosity. तो बड़े-बड़े गोल स्पेक्टिकल्स चश्मे पहने हुए थे उसने और द, अ, बकरे जैसी ऐसी दाढ़ी थी, गोट्स बियर्ड यानी ऐसे बकरे जैसी ऐसी थोड़ी सी दाढ़ी थी उसकी, और स्टूपिंग एटीट्यूड यानी कि क्योंकि वो बुड्ढे थे तो थोड़ा सा उनकी पीठ स्टूपिंग थी, झुकी हुई थी, और उसको देख के ऐसा एक्सप्रेशन लग रहा था कि वो पियरिंग क्यूरियोसिटी यानी घूर घूर के हमें ऐसे देख रहा था जैसे वो क्यूरियस है, जानने के लिए बैठा है कि अब ये लोग मुझसे क्या पूछेंगे। The general effect however was amiable though eccentric. Amiable यानी कि फ्रेंडली, एसेंट्रिक यानी कि स्लाइटली स्ट्रेंज यानी अजीबोगरीब। तो डॉक्टर वॉटसन बताते हैं कि जो जनरल बिहेवियर था नाथन गैरेडेब का वो फ्रेंडली था, मतलब ऐसा कोई वो नहीं था, लेकिन दो एसेंट्रिक एक, लेकिन थोड़ा सा अजीबोगरीब था क्योंकि घर अजीब था और उसका थोड़ा बिहेवियर अजीबोगरीब था, लेकिन फिर भी उसने हमसे फ्रेंडली बिहेव किया। The room was a curious as its occupant. अब जिस रूम में नाथन गैरेडेब रहता था वहाँ ग्राउंड फ्लोर पे, वो भी बहुत क्यूरियस यानी बहुत स्ट्रेंज था अपने ऑक्यूपेंट की तरह, यानी नाथन गैरेडेब की तरह जो वहाँ पे उस रूम को ऑक्यूपाई करके बैठा है यानी रह के बैठा है। तो उसका रूम, नाथन गैरेडेब का रूम उसकी तरह ही बहुत अजीबोगरीब था। It looked like a small museum, ऐसा लग रहा था कि वो कमरा नहीं एक छोटा म्यूजियम है। It was both broad and deep with a cupboards and cabinets all around, crowded with specimens zoological and anatomical. तो पूरा जो कमरा था बहुत ज़्यादा गहरा लग रहा था और बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था डीप है कमरा, और हर जगह कबर्ड्स थे और कैबिनेट्स, खुलने वाले कैबिनेट्स थे पूरे कमरे में चारों तरफ। और क्या था उनमें? Specimens, zoological and anatomical. Specimens क्या होता है? Dead samples of animals and plants. तो कीड़े मकोड़े, प्लांट्स, एनिमल्स के जो डेड सैम्पल्स होते हैं वो उसको स्पेसिमेंट्स कहते हैं।
Geological means related to the earth's physical structure. तो अपनी धरती के फिजिकल स्ट्रक्चर यानी माउंटेन का कोई पत्थर या रिवर में से कोई प्लांट निकल रहा है, तो हमारे अर्थ से रिलेटेड जो छोटी मोटी चीज़ें हैं उसके सैम्पल्स। एनाटॉमिकल यानी related to the study of human body, इंसानी शरीर का जो ह्यूमन बॉडी जो होती है उसके कुछ डेड सैम्पल्स, ये सारी चीज़ों के स्पेसिमेंस यानी उन्होंने केस में से डब्बों में बंद करके हर जगह लगा के रखी थी। तो ऐसा लग रहा था कि कमरा नहीं कोई म्यूजियम है। Cases of butterflies and moths flanked each side of the entrance. तो जब एंटर कर रहे थे तो दोनों तरफ केसेस यानी डब्बे थे जिसमें मरी हुई बटरफ्लाइज और मॉथ्स यानी कि जो कीट होते हैं, कीड़े होते हैं, तितली फैमिली की ही ये स्पीशी होती है, इसके केसेस डब्बे बंद करके दोनों तरफ ऐसे लगे हुए थे। A large table in the center was littered with all sort of debris, while the tall brass tube of a powerful microscope bristled up amongst them. Debris में जो एस है वो साइलेंट है, इसलिए डेब्रिस नहीं डेब्री कहते हैं। डेब्री का मतलब होता है रबिश, कूड़ा कचरा। ब्रिसल्ड अप का मतलब क्या होता है? स्टैंड अपराइट। बहुत सारी चीज़ों में कोई एक चीज़ जो अलग से खड़ी हुई दिखती है आपको, अलग से दिखती है, उसे हम ब्रिजल्ड कहते हैं। तो वो कह रहा है कि कमरे के बीचों बीच एक बड़ा सा टेबल था जिसमें सारा कूड़ा कचरा डेबरी फैला हुआ था और बीच में एक बड़ा सा माइक्रोस्कोप रखा हुआ था। As I glanced round, I was surprised at the universality of the man's interest. तो डॉक्टर वॉटसन बताते हैं कि जैसे ही मैंने पूरा कमरा अच्छे से हर जगह देखा तो मुझे ये जो मैन है नाथन गैरिडेब, उसकी इंटरेस्ट की ये सारी चीज़ें देख के यूनिवर्सैलिटी दिखी कि यानी कि हर चीज़ की हर, आ, मतलब यूनिवर्सैलिटी यानी कि ये यूनिवर्सल इंसान है, इसको इस यूनिवर्स की हर चीज़ के बारे में नॉलेज है, यानी इसको अलग अलग सब्जेक्ट्स की यानी इसने पढ़ाई कर रखी है कि अर्थ के बारे में भी, एनाटॉमिकल के बारे में भी, स्पेसिमेंट्स, एवरीथिंग इसके कमरे में मिक्स्ड चीज़ें थी। Here was a case of ancient coins. फिर एक चीज़ और के दे, देखने को मिली इनके रूम में, एक केस, एक ऐसा डब्बा जिसमें एंशिएंट कॉइन्स यानी पुराने ज़माने के सिक्के थे। There was a cabinet of flint instruments. एक कैबिनेट खोला, उसमें सारे फ्लिंट इंस्ट्रूमेंट्स थे। फ्लिंट का मतलब क्या होता है? हार्ड ग्रे रॉक, ऐसे बड़े बड़े ग्रे कलर के ऐसे पत्थर होते हैं पुराने ज़माने के, तो उसमें अलग अलग उससे बने हुए जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसका एक कैबिनेट उन्होंने देखा। Behind his central table was a large cupboard of fossil bones. जो बीच में टेबल था जिसमें पूरा कचरा पड़ा हुआ था, उसके उसके बाद एक कबर्ड था, वहाँ पे फॉसल बोन्स यानी मरे हुए जानवरों की हड्डियों के जो स्ट्रक्चर्स थे वो सब पूरे जमे हुए थे। Above was a line of plaster skulls with a names as. उसके बाद जो कबर्ड था उसके ऊपर बहुत सारे प्लास्टर स्कल्स रखे हुए थे। जो स्कल होता है वो होता है आपका ये ये एरिया, और प्लास्टर ऑफ पेरिस यानी पीओपी जिसकी छत बनती है उसके बने हुए ऐसे स्कल्स थे जो लाइन से रखे हुए थे, और हर स्कल के नीचे उसका एक नाम लगा हुआ था। जैसे नाम क्या था, नियांड्रथल, हेडलबर्ग, क्रोमैग्नन, ये सब प्रिंटेड बीनीथ देम, यानी हर स्कल, हर मुंडी के नीचे उसका नाम लिखा हुआ था इस तरीके से।
It was clear that he was a student of many subjects. तो ये सब देख के बिल्कुल क्लैरिटी मिल गई कि ये जो नाथन गैरिडेब है, बुढ़ा आदमी है, ये बहुत सारे विषयों का विद्यार्थी रह चुका है, ठीक है, सब्जेक्ट्स का स्टूडेंट रह चुका है। As he stood in front of us now, he held a piece of chamois leather in his right hand with which he was polishing a coin. और अभी उस वक्त प्रेजेंट में वो क्या कर रहा था, उसके हाथ में कमोइज लेदर था, यानी कि kind of leather made of sheep skin. Sheep की चमड़ी से बना हुआ एक तरीके का लेदर होता है, उसको कमोइज स्किन, कमोइज लेदर कहते हैं। उसके हाथ में एक कॉइन था, एक सिक्का था, जिसको वो पॉलिश कर रहा था इस लेदर से। इस वक्त वो ये कर रहा था वहां पे। Syracusan of the best period, he explained, holding it up. तो वो कॉइन उसने ऊपर से दिखाया ऐसे इनको करके और बोलता है सिराक्यूजन, यानी इटली के एक शहर है जिसका नाम है a premium quality of coin belonging to the Syracuse place in Italy. Italy में एक जगह है जिसका नाम है सिराक्यूज, ये वहाँ का कॉइन था। तो काफ़ी ज़्यादा एंशिएंट और रेयर कॉइन था। तो वो कहता है ये सिराक्यूजन है ना, इटली के उस सिराक्यूज नाम के शहर का कॉइन है ऑफ द बेस्ट पीरियड, ये अपने ज़माने का सबसे बेस्ट कॉइन था और उस, उसने उनको ये चीज़ दिखाई। They degenerated greatly towards the end. At their best I hold them supreme. तो कहता है कि कि डीजनरेट हो गए, यानी कि अब गंदे होते जाते हैं जैसे जैसे टाइम पास होता है, लेकिन at their best I hold them supreme, यानी मैं इनको सुप्रीम सबसे ऊपर रखता हूँ और क्लीन करता रहता हूँ time to time. Though some prefer the Alexandrian school, और कुछ लोग अलेक्जेंड्रियन स्कूल को प्रेफर करते हैं, यानी कि उस ज़माने के जो स्कूल्स में कॉइन्स वॉइन्स चलते थे वो प्रेफर करते हैं, लेकिन मैं आज भी यही यूज़ करता हूँ। You will find a chair here Mister Holmes. फिर वो मिस्टर होम्स को बोलता है अरे यहाँ पे चेयर है, प्लीज़ बैठिए ना। Pray allow me to clear these bones. Pray यानी कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मुझे थोड़ी देर दीजिए, बस मैं इन बोन्स को थोड़ा क्लीन कर दूँ, फिर अपन बात करने बैठते हैं। And you sir, ah yes doctor Watson, if you would have the goodness to put the Japanese vase to the side, you see round me my little interest in life. तो फिर वो वॉटसन को बोलता है नाथन कि आप ये जो जापानीज वेज है, जापान का जो ये बड़ा वेज है, फ्लावर पॉट है, इसको साइड करोगे तो आपको दिखेगा कि मेरी लाइफ में छोटी छोटी जो मेरे इंटरेस्ट की चीज़ें वो मैंने क्या रखी हुई है। तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। My doctor lectures me about never going out, but why should I go out when I have so much to hold me here. तो नाथन बताते हैं कि मेरे जो डॉक्टर है वो हमेशा मुझे बोलते हैं कि तुम घर से थोड़ा बाहर जाया करो। फिर वो कहते हैं मैं क्यों जाऊँ घर से बाहर, मेरे को घर में इतना सब कुछ देखने के लिए मैं कैसे जाऊँ, इतने सारी स्पेसिमेंस हैं मेरे पास और ये म्यूज़ियम जैसा जो मेरा घर है मुझे क्लीनिंग करनी पड़ती है, तो मेरे पास टाइम नहीं है।
I can assure you that the adequate cataloguing of one of those cabinets would take me three good months. क्योंकि वो इतने बुढ़े हैं और इतने ज़्यादा वीक हैं, वो कहते हैं कि अगर एक भी कैबिनेट मुझे अगर साफ़ करना पड़ता है और कैटलॉगिंग यानी सारे सामान अलग अलग करके जमाने पड़ते हैं, तो मुझे एक कैबिनेट कंप्लीट करने में थ्री गुड मंथ्स, तीन महीने लग जाते हैं। तो अब आप सोच ही सकते हो कि मैं कितना घर में क्यों रहता हूँ और इतना ज़्यादा बिजी रहता हूँ इस एक कमरे के अंदर ही। Holmes looked round him with curiosity. तो होम्स उसका घर क्यूरियोसिटी से ऐसे देख रहा था कि क्या क्या है इनके घर में। But do you tell me that you never go out, he said. तो होम्स कहता है पर आप बता, आप ये बोल रहे हो कि आप घर के बाहर कभी भी नहीं जाते। Now and again I drive down to Sotheby's और क्रिस्टीज। तो नाथन बताते हैं कि नहीं, मैं हमेशा ही घर में रहता हूँ, सिर्फ जब सॉदबाइज और क्रिस्टीज यानी इन दो नाम के ऑक्शन लगते हैं जहाँ पे इस तरीके की मेरी इंटरेस्ट की चीज़ें सेल होती हैं, बिकती हैं, तब बस मैं ड्राइव करके चले जाता हूँ वो अपनी पसंद की चीज़ें खरीदने के लिए, ताकि मैं अपने म्यूजियम में, अपने कलेक्शन में लगा पाऊँ। Otherwise I very seldom leave my room. और इसके अलावा मैं बहुत रेयरली, सेल्डम मतलब बहुत रेयरली अपना कमरा छोड़ता हूँ, मैं छोड़ता ही नहीं हूँ। I am not too strong and my researches are very absorbing. तो वो कहता है मैं इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, काफ़ी वीक हूँ कि मैं घर के बाहर जाऊँ, और जो मैं रिसर्च करता हूँ अपने रूम में बैठ के वो काफ़ी अब्जॉर्बिंग है, यानी काफ़ी टाइम टेकिंग है, मुझे बहुत टाइम लगता है कि अपनी रिसर्च करने में। But you can imagine Mister Holmes what a terrific shock, pleasant but terrific it was for me when I heard of this unparalleled paralleled good fortune. फिर वो कहता है बट मिस्टर होम्स आप सोचिए कि मेरे लिए कितनी शौक की बात है कि जब मुझे गुड न्यूज़ मिली, जब मुझे जॉन गैरेडेब ने बताया कि एक और गैरेडेब अगर मिल जाए हमें तो हमें फाइव फाइव मिलियन मिल सकते, तो मेरे लिए कितनी ज़्यादा ये खुशी की बात होगी कि घर बैठे बैठे मुझे फाइव मिलियन मिल जाएंगे। It only needs one more Garrideb to complete the matter and surely we can find one. I had a brother but he is dead and female relatives are disqualified. तो नाथन बताता है कि हमें सिर्फ एक और गैरेडेब चाहिए ये पूरा मैटर कंप्लीट करने के लिए। मेरा एक भाई था लेकिन अब उसकी डेथ हो गई है, और जो मेरे फीमेल रिलेटिव्स हैं, जो औरतें हैं मेरे रिश्तेदार हैं, वो इस विल में से डिस्क्वालीफाइड हैं क्योंकि उनको सिर्फ तीन मेन चाहिए, women are not allowed for this will. But there must surely be others in the world, लेकिन कोई ना कोई हमें इस पूरे वर्ल्ड में मिल ही जाएगा। कौन बोलता है ये? Nathan. I had heard that you handle strange cases and that is why I sent for you. तो कहता है मैंने सुना है आपके बारे में कि आप बहुत अजीबोगरीब केसेस जो हैं सॉल्व कर लेते हैं, इसलिए मैंने आपको ये लेटर भेजा मेरे केस का। Of course, this American gentleman is quite right and I should have taken his advice first, but I acted for the best. तो वो कहता है ये जो अमेरिकन जेंटलमैन है जॉन गैरेडेब, वो मुझसे गुस्सा हो रहा था कि डिटेक्टिव को क्यों तुमने ये पूरा लेटर भेजा, लेकिन ठीक है वो गुस्सा हो रहा था मुझसे, ठीक है मुझे उसकी एडवाइस लेनी चाहिए थी आपको कंसल्ट करने से पहले, बट ठीक है मुझे जो बेस्ट लगा मैंने वैसा एक्ट किया, यानी मैंने आपको हायर किया अपने केस के लिए।
I think you acted very wisely indeed, said Holmes. Wisely यानी इंटेलिजेंटली। तो होम्स कहते हैं नहीं नहीं, आपने बहुत इंटेलिजेंट डिसीजन लिया, मुझे बुला के बहुत अच्छा किया आपने। But are you really anxious to acquire an estate in America? तो होम्स नैथन से पूछता है कि क्या आप, क्या आप वाकई इंटरेस्टेड हो अमेरिका में एस्टेट यानी कोई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, क्योंकि पाँच मिलियन में तो उसकी प्रॉपर्टी भी मिलेगी, आपको कुछ कैश भी मिलेगा। Certainly not sir, nothing would induce me to leave my collection. तो नैथन कहता है नहीं नहीं, मुझे कोई प्रॉपर्टी वॉपर्टी में इंटरेस्ट नहीं है, मेरे को कोई भी चीज़ आकर्षित नहीं कर सकती कि मैं अपना इस कमरे को, अपने कलेक्शन को छोड़ के यहाँ से बाहर निकलूँ। बट दिस जेंटलमैन, ये जो जेंटलमैन है, ये John Garrideb, has assured me that he will buy me out as soon as we have established our claim. तो ये जो जॉन गैरिडेब है, इसने मुझे बोला है कि ये मुझे कुछ प्रॉपर्टी ज़रूर दिलवाएगा जैसे ही हमें हमारा क्लेम यानी तीसरा गैरिडेब मिल जाएगा। Five million dollars was the sum named, और उसने बताया था कि हर एक इंसान को तीन गैरिडेब्स मिल जाएंगे, तो ईच गैरिडेब को क्या मिलेगा, फाइव मिलियन डॉलर्स मिलेंगे। There are a dozen specimens in the market at the present moment which will fill gaps in my collection and which I am unable to purchase for want of a few hundred pounds. तो वो कहते हैं कि अभी भी मार्केट में डजन्स ऑफ स्पेसिमेंस, कई सारे ऐसे स्पेसिमेंस या कलेक्शंस हैं, डेड बोन्स हैं, कुछ पुरानी चीज़ें हैं जो अभी भी मेरे कलेक्शन में इनकम्प्लीट है, यानी कि मेरे कलेक्शन में अभी भी मिसिंग है। तो जब मेरे पास इतना सारा पैसा आ जाएगा तो मैं उससे अपना कल-, ये सारी चीज़ें खरीदूंगा और अपने कलेक्शंस को कंप्लीट करूँगा, क्योंकि इस वक्त मेरे पास हमेशा कुछ ना कुछ हंड्रेड पाउंड या कुछ पैसे कम पड़ जाते हैं तो मैं नहीं खरीद पाता हूँ। लेकिन मुझे अगर ये फाइव मिलियन डॉलर्स मिल जाएंगे तो मैं डेफिनेटली क्या करूँगा, मैं डेफिनेटली अपने स्पेसिमेंट्स खरीदूंगा मार्केट से। <coughs> Just think what I could do with five million dollars. Why, I have the nucleus of a national collection. I shall be the Hans Sloane, Sloane of my age. अब हैंस सोलोएन कौन था? ये जो पिक्चर आप यहाँ देख रहे हैं ये हैंस सोलोएन की पिक्चर है। He was the first Irish collector of 71,000 items, providing the foundation of British Museum in London. तो लंदन में जो ब्रिटिश म्यूजियम है उसकी फाउंडेशन, उसकी नींव किसने बनाई थी? इसी हैंस सोलोएन ने बनाई थी। ये सबसे पहला आयरिश कलेक्टर था जिसने एक सत्तर मतलब सेवेंटी वन थाउजेंड, इकहत्तर हज़ार आइटम्स बनाए थे, कलेक्ट किए थे, और आज वही सब चीज़ें ब्रिटिश म्यूजियम में रखी हुई हैं और उनका फाउंडेशन है। तो वो कहता है कि मुझे जब ये पाँच मिलियन डॉलर मिल जाएंगे तो मैं ये सारी चीज़ें खरीदूंगा और एक नेशनल कलेक्शन बनाऊंगा और मैं आज के ज़माने का हैंस सोलोएन बन जाऊंगा। उस ज़माने में उसने कलेक्शन किया था, यहाँ मैं कलेक्शन करूँगा। तो इसको कलेक्शन करने का बहुत शौक है, इसको प्रॉपर्टी वॉपर्टी में कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो ये सारी चीज़ें तो पता लग गई थी हमारे होम्स, शर्लॉक होम्स को।
His eyes gleamed behind his grey spectacles. और जब वो ये सब बातें कर रहा था नाथन की मुझे आ, मेरे को स्पेसिमेंट्स खरीदूंगा ये सब, तो उसके बड़े बड़े चश्मों के पीछे उसकी आंखें चमक रही थी कि मतलब मैं कलेक्शन करूंगा अपनी चीज़ों का। It was very clear that no pains would be separate spared by Mister Nathan Garrideb to finding a namesake. और ये सब देख के इतना क्लियर हो गया था कि ये कुछ भी करे, करेगा अपना नेम सेक, यानी अपने सरनेम जैसा किसी दूसरे का भी सेम सरनेम, यानी गैरेडिब वाले इंसान को ढूंढने में ये कुछ भी कर जाएगा। I merely called to make your acquaintance and there is no reason why I should interrupt your studies, said Holmes. तो होम्स कहता है नाथन गैरेडिब से कि आपका जो आ, आ, कि मुझे मुझे आपका डिस्टर्ब करने का या आपको इंटरप्ट करने का, आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब करने का कोई इंटरेस्ट नहीं था, बस मुझे एक्वेंटेंस, आपसे थोड़ी जान पहचान बनानी थी और कुछ क्वेश्चंस पूछने थे। I prefer to establish personal touch with those with whom I do business. तो होम्स कहता है कि जिसके साथ मैं बिजनेस करता हूँ या जिन क्लाइंट्स का मैं केस सॉल्व करता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि मेरा उनसे थोड़ा पर्सनल टच रहे ताकि मुझे उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिले और वो केस के लिए भी बहुत ईजी रहता है। There are few questions I need to ask, for I have your very clear narrative in my pocket and I filled up the blanks when this American gentleman called. I understand that up to this week you are unaware of his existence. तो होम्स कहता है अब बस मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा मिस्टर नाथन, ताकि मुझे क्लियरिटी क्लैरिटी मिल जाए और जो भी आप नरेट करोगे, जो भी आप बताओगे वो एक अपने पॉकेट में जैसे मैं भर लूँगा अपनी इन्फॉर्मेशन के लिए। और ये बात तो मैं श्योर हूँ, इस बात को मैं समझता हूँ कि ये जो अमेरिकन है जॉन गैरेडिब, आपको इसके एग्जिस्टेंस के बारे में इस हफ्ते से पहले नहीं पता था। आप इसी हफ्ते में, पिछले ही हफ्ते दो दिन पहले कुछ उसको मिले। That is so, he called last Tuesday. तो उसने ये ना, नाथन गैरेडेब बोलता है हाँ हाँ अभी पिछले ही ट्यूसडे उसने मुझे फ़ोन किया और तब से ही मैं जॉन गैरेडेब को जानता हूँ, उससे पहले मैं जॉन गैरेडेब नाम के किसी इंसान को नहीं जानता था। Did he tell you of our interview today? क्या अब ये होम्स पूछ रहा है, क्या जॉन गैरेडेब ने आपको बताया कि जॉन गैरेडेब हमसे मिलने हमारे घर पे आया था और हमारा इंटरव्यू हुआ था? Yes, he came straight back to me, he had been very angry. तो नाथन बताता है हाँ हाँ वो बिल्कुल आपसे मिलकर डायरेक्टली मेरे यहाँ ही आया था मिलने और वो बहुत गुस्सा था क्योंकि आप शायद उससे बहुत क्वेश्चंस पूछ रहे थे। Why should he be angry? तो शर्लॉक पूछता है ये इतना गुस्सा क्यों था पर वो? He seemed to think it was some reflection of his honour. तो नाथन बताता है कि उसको लग रहा था कि उसका ऑनर, उसका रिस्पेक्ट कम हो रहा है कि कोई मुझसे इतने क्रॉस क्वेश्चंस पूछ रहा है। But he was quite cheerful again when he return. लेकिन फिर भी वो चेयरफुल था कि ठीक है आपसे बातचीत करके उसको कहीं ना कहीं सेटिस्फैक्शन मिला।
Did he suggest any course of action? तो शर्लॉक होम्स पूछते हैं क्या उसने आपको बताया कि अब वो आगे कोर्स ऑफ एक्शन यानी अब वो क्या आगे एक्शन लेने वाला है, क्या आगे उसके नेक्स्ट स्टेप्स होंगे? No sir, he did not. नहीं, उसने कुछ नहीं बताया। He has he had और asked for any money from you? Sherlock पूछता है नाथन से कि आज तक उसने कोई आपसे अब तक कोई पैसे वैसे मांगे क्या? नो सर, नेवर। नाथन कहता है नहीं, मुझसे कोई पैसे नहीं मांगे उसने। You see no possible object he has in view? Sherlock पूछता है क्या आपके नज़र में आपको लगता है कि उसका कोई ऑब्जेक्ट है, कोई मोटिव, कोई, अ, मकसद है ये सब करने के पीछे? None except what he states. तो नाथन बोलता है नहीं, मुझे तो नहीं लगता, सिर्फ जो वो स्टेट कर रहा है, जो वो बता रहा है कि तीन गैरेडेब ढूंढने हमको पाँच पाँच मिलियन मिलेंगे, बस यही मुझे मकसद दिख रहा है, इसके अलावा उसका कोई मकसद मुझे नहीं दिखा। Did you tell him of our telephone appointment? क्या आपने उसको ये तो नहीं बताया कि मैंने आपको कॉल किया और आपने अपॉइंटमेंट लिया मुझसे, फिर मैं अभी शाम को छः बजे आपसे यहाँ मिलने आई हूँ, हमारी मीटिंग के बारे में आपने बताया क्या? यस सर, आई डिड। और नाथन बोलता है हाँ, मैंने बताया उसको कि अभी शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन छः बजे मुझसे यहाँ मिलने आ रहे हैं। अब क्लियरली शर्लॉक होम्स ने जब फ़ोन पे बात करी थी नाथन गैरेडेब से, तो ये बोला था कि मैं शाम को छः बजे आऊँगा और मुझे जॉन गैरेडेब से के सामने आपसे कोई बात नहीं करनी और आप उसको बताना भी मत। लेकिन फिर भी नाथन ने जॉन गैरेडेब को बताया कि ये लोग आ रहे हैं मुझसे मिलने, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गया था Holmes. Holmes was lost in thought. तो ये सुन के होम्स अपने ख्यालों में कहीं खो गया। I could see that he was puzzled. और आए कौन? डॉक्टर वॉटसन ने ये देखा कि होम्स थोड़ा सा पजल्ड फील कर रहा था, यानी थोड़ा कंफ्यूज हो गया था कि भाई मैंने इसको मना किया था, फिर भी इसने जॉन को क्यों बताया कि हम घर पे आ रहे हैं। Have you any articles of great value in your collection? फिर होम्स पूछते हैं नाथन से कि आपका जो एक कलेक्शन है, जो आर्टिकल्स, जो सामान है, क्या इसमें कोई ग्रेट वैल्यू, कोई बहुत महंगी चीज़ है, कोई बहुत महंगा स्पेसिमेन है क्या? No sir, I am not a rich man. वो कहता है नहीं, मैं कोई इतना अमीर आदमी थोड़ी हूँ, मेरे पास चीज़ें कलेक्शन है, लेकिन कोई ग्रेट वैल्यूएबल चीज़ नहीं है। It's a good collection but not a very valuable one. मेरा कलेक्शन अच्छा है पर इसमें कोई महंगी चीज़ नहीं है। You have no fear of burglars? क्या आप, होम्स पूछता है नाथन से कि आपको बर्गलर्स यानी थीव्स का, चोरों का डर नहीं कि कोई आ जाए और आपकी चीज़ें चुरा ले तो? नॉट द लीस्ट. कहता है नहीं नहीं, मुझे कोई डर नहीं है, मेरा सामान अच्छा है लेकिन कोई महंगी चीज़ नहीं है मेरे कलेक्शन में। How long have you been in this, in these rooms? आप यहाँ कितने सालों से रह रहे हैं मिस्टर नाथन इन कमरों में? नियरली फाइव ईयर्स। तो कहता है मैं पाँच साल से यहाँ पर ही रह रहा हूँ।
Holmes's cross examination was interrupted by an imperative knocking at the door. No sooner had our client unlatched it than the American lawyer burst excitedly into the room. और अभी क्रॉस क्वेश्चनिंग चली रही थी नाथन और होम्स के बीच में, उसी वक्त डोर पे नॉक होता है, कोई खटखटाता है और उसी वक्त जो अमेरिकन है, अमेरिकन लॉयर जॉन गैरेडेब, वहाँ पे एक्साइटेडली खुशी खुशी आता है एकदम अंदर कोई न्यूज़ लेके। Here you are, he cried, waving a paper over his head. I thought I should be in the time to get you, Mr. Nathan Garrideb. My congratulations, you are a rich man, sir. Our business is happily finished and all is well. As to you, Mr. Holmes, we can only say we are sorry if we have given you any useless trouble. तो जैसे ही वो घुसता है जॉन गैरेडेब अंदर रूम में, उसके हाथ में एक पेपर होता है और वो वेव करते हुए खुशी खुशी आता है, ऐसे उड़ाते हुए पेपर और कहता है कंग्रेचुलेशंस मिस्टर नाथन गैरेडेब, आप अमीर आदमी बन गए हैं, हमें फाइनली वो इंसान मिल चुका है, वो तीसरा गैरेडेब मिल चुका है जिसकी वजह से अब हम तीनों को फाइव फाइव मिलियन मिलेंगे। और मिस्टर शर्लॉक होम्स, अगर आपको हमने कोई दिक्कत दी है, कोई यूज, यूजलेस ट्रबल दिया तो उसके लिए हम बहुत सॉरी हैं, लेकिन अब हमारा केस सॉल्व हो गया है, हमें आपकी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें तीसरा गैरेडेब मिल चुका है। तो ये सब किया जॉन गैरेडेब ने वहाँ आके। He handed over the paper to our client, who stood staring at a marked advertisement. Holmes and I leaned forward and read it over his shoulder. This is how it ran. तो जॉन गैरेडेब ने नाथन गैरेडेब को वो पेपर दिया जो वो ऐसे ऐसे खुशी से उड़ा रहा था, उसमें एक न्यूज़पेपर की क्लिपिंग लगी थी इस तरीके से कुछ। शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन ने भी उसके शोल्डर से, नाथन गैरेडेब के शोल्डर से ऊपर से ऐसे करके पढ़ा कि क्या लिखा है। तो उसके ऊपर लिखा था हावर्ड गैरेडेब। क्या लिखा था कि हावर्ड गैरेडेब। और ये हावर्ड गैरेडेब कौन है? Constructor of agricultural machinery. Agriculture में, फार्मिंग में जो मशीनरी यूज होती है उसका कंस्ट्रक्टर है। Binders, reapers, steam and hand ploughs, drills, जो hand pump, ploughs, drills, harrow, farmer के जो कार्ट्स होते हैं, जो ठेले वैगन होते हैं वो, buck boards and other appliances, और ये सारे अप्लायंसेस, ये सारी चीज़ों का कंस्ट्रक्टर है, वो बनाता है ये सब चीज़ें। एस्टिमेट्स फॉर आर्टेशियन वेल्स, और आर्टेशियन वेल्स यानी कुएं भी बनाता है जिसमें प्रेशर की ज़रूरत नहीं होती, पानी अपने आप नेचुरली आता है। अप्लाई ग्रॉसवेनस बिल्डिंग्स एस्टन, और इसका एड्रेस क्या है? ग्रॉसवेनस बिल्डिंग एस्टन नाम की जगह में ये हावर्ड गैरेडेब रहता है। तो हावर्ड गैरेडेब ने शायद अपने न्यूज़, अपने बिजनेस के बारे में कोई न्यूज़पेपर में इश्तेहार दिया हुआ है और वो इश्तेहार वो लेकर आया है जॉन गैरेडेब की। देखो हमें तीसरा गैरेडेब मिल गया, उसका नाम है हावर्ड गैरेडेब।
Glorious, gasped our host, that makes our third man. तो जो होस्ट है, आर होस्ट, यानी ये कहानी हमें कौन बता रहा है? डॉक्टर वॉटसन बता रहे हैं। तो डॉक्टर वॉटसन बता रहे हैं जो हमारा होस्ट है, जिसके घर हम आए हैं, नाथन गैरेडेब, एन जी, वो गैस करने को कहता है हाँ ग्लोरियस है, तो कितनी खुशी की बात है, हमें थर्ड मैन यानी थर्ड गैरेडेब मिल गया है। I, I had opened up inquiries in Birmingham, said the American, and my agent there has sent me this advertisement from a local paper. तो अमेरिकन यानी जॉन गैरेडेब क्या बताते कि मैंने बर्ग-, बर्मिंघम नाम की जो जगह है वहाँ पे कुछ इंक्वायरी बिठाई थी, पूछताछ करवाई थी, और वहाँ पे जो मेरा एजेंट रहता है उसने मुझे ये एडवर्टीजमेंट भेजी है कि किसी लोकल न्यूज़पेपर में आई है। तो मुझे पता चल गया कि हावर्ड गैरेडेब का नाम का भी कोई इंसान है। We must hustle and put the thing through. तो जॉन गैरेडेब कहता है जल्दी जल्दी करो ताकि ये थिंग थ्रू यानी ये चीज़ से हम बाहर निकल जाएं। अब I have written to this man and told him that you will see him in the office tomorrow afternoon at 4 o'clock. तो जॉन गैरेडेब नाथन गैरेडेब से कहता है कि मैंने इस आदमी को लेटर लिखा है कि आप यानी नाथन गैरेडेब आपसे कल शाम को 4 बजे मिलने आएगा आप ही के ऑफिस में। तो जॉन गैरेडेब कहीं ना कहीं नाथन गैरेडेब को रिक्वेस्ट कर रहा है कि कल शाम को तुम 4 बजे यहाँ से निकलो और जाओ बर्मिंघम, बर्म-, बर्मिंघम जहाँ पे ये हावर्ड गैरेडेब रहता है, उससे बातचीत करो, इस पूरे मैटर के बारे में बताओ। You want to see him? तो नाथन कहता है जॉन से, तुम चाहते हो मैं वहां जाके उससे मिलूं? अब जॉन, अब नाथन क्या है अपने रूम को छोड़ता नहीं है, तो वो बेचारा वो ऐसे हो गया, अरे मैं कहाँ जाऊंगा बूढ़ा आदमी अपने कमरे को छोड़ के। What do you say, Mister Holmes? Don't you think it would be wiser? Here am I, a wandering American with a wonderful tale. Tale मतलब अ स्टोरी, एक कहानी। तो जॉन अब शर्लॉक होम्स से कहता है, आप क्या कहते हैं मिस्टर होम्स इस बारे में कि नाथन वहां पे जाए मिलने हावर्ड गैरेडेब से कि नहीं? अब आप मुझे ही देख लो, मैं एक वॉन्डरिंग अमेरिकन हूँ, यानी एक भटकता हुआ अमेरिकन हूँ, और मेरे पास एक बढ़िया सी कहानी है, यही गैरेडेब्स वाली कि हम 3 गैरेडेब हो जाएंगे, 5-5 मिलियन मिलेंगे। कहता है कौन विश्वास करेगा मेरी इस कहानी का? Why should he believe what I tell him? तो ये हावर्ड गैरेडेब मेरी इस बात का विश्वास नहीं करेगा। But you are a Britisher with solid references and is bound to take notice of what you say. तो वो कहता है पर नाथन गैरेडेब आप एक ब्रिटिशर हो और जो हावर्ड गैरेडेब है वो भी एक ब्रिटिशर है, और आप बूढ़े हो, आपकी बातों में सीरियसनेस है, तो आपकी बात को बहुत जल्दी विश्वास कर लेगा। I would go with you if you wished, but I have a very busy day tomorrow and I could always follow you if you are in trouble. तो कहता है मैं आपके साथ ज़रूर चलता नाथन, लेकिन मैं बहुत बिजी हूँ और मेरे पास बहुत, अ, काम है, लेकिन अगर आपको कोई भी ट्रबल होता है तो मैं बस आ जाऊँगा और आपकी मदद कर लूँगा। जॉन कहता है ये बात।
Well, I have not made such a journey for years. तो नाथन कहता है मैंने सालों से इस तरीके की कोई जर्नी, कोई यात्रा नहीं करी। It's nothing Mister Garrideb, I figured out your connections. तो जॉन कहता है अरे कुछ नहीं गैरिडेब, मैंने कनेक्शंस ढूंढ लिए कि कौन सी ट्रेन कितने बजे आपको कहाँ से पकड़नी है। <coughs> यू लीव एट 12, आप बस 12 बजे यहाँ से निकलना, should be there soon after 2, और 2 बजे के बाद आप पहुँच भी जाओगे Birmingham. Then you can come back the same night, और चाहो तो उसी रात को वापस भी आ जाना उस सेम ट्रेन से। All you have to do is to see this man, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ इस आदमी से मिलना है, एक्सप्लेन द मैटर, उसको पूरा मैटर समझाओ कि क्या है, and get an affidavit of his existence. Affidavit क्या होता है? A confirmed written statement for use as evidence. एक रिटन स्टेटमेंट होता है जिसमें आप अपनी चीज़ें लिख लेते हो और ये एविडेंस के तौर पे, प्रूफ के तौर पे अगर कोई दिक्कत होती है बाद में तो आप कोर्ट में प्रूफ की तरह आप इसको यूज़ भी कर सकते हो। तो जॉन गैरेडेब नाथन से कहता है कि आपको कुछ नहीं करना, बस उसको मिलना है, ये मैटर समझाना है और उससे एक एफिडेविट साइन करा लो ताकि फ्यूचर में कोई दिक्कत हो तो उसको हम as a legal paper use कर सकते हैं कि हाँ भाई हावर्ड नाम का, गैरेडेब नाम का आदमी एग्जिस्ट करता है। By the Lord, he added hotly, considering I have come all the way from center of America, it is surely little enough if you go a hundred miles in order to put this matter through. तो जॉन नाथन से बोलता है कि मैं कितने मीलों दूर अमेरिका से यहाँ तक इस मैटर के लिए आया हूँ, आप सिर्फ कुछ 100 किलोमीटर नहीं जा सकते इस मैटर को थ्रू करने के लिए, यानी इस मैटर को ख़त्म करने के लिए और पाँच पाँच मिलियन जीतने के लिए। Quite so, said Holmes. I think what this gentleman says is very true. तो होम्स कहता है, शर्लॉक होम्स कहता है कि हाँ ठीक है, सही है, जो ये जेंटलमैन जो जॉन गैरेडेब कह रहा है वो काफ़ी हद तक सही है। नाथन तुम्हें भाई जाना चाहिए और मिलना चाहिए हावर्ड गैरेडेब से। Mister Nathan Garrideb shrugged his shoulders with a disconsolate air. Well, if you insist, I shall go, said he. It's certainly hard for me to refuse anything considering the glory of hope that you have brought into my life. Disconsolate का मतलब क्या होता है? वेरी सैड, बहुत दुखी। अब नाथन गैरेडेब जो है, जो अपने कमरे को कभी छोड़ता ही नहीं है, उसने क्या किया, अपने शोल्डर्स बिल्कुल ऐसे कर दिए और दुखी हो गया कि चलो ठीक है मैं चले जाता हूँ, तुम लोग कहते हो तो, लेकिन मैं, लेकिन जॉन जो ग्लोरी ऑफ होप, जो खुशी की उम्मीद फाइव मिलियन डॉलर्स की तुम जो मेरी ज़िंदगी में लाए हो, इसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। Then that is agreed, said Holmes, and no doubt you will let me have a report as soon as you can. तो होम्स कहता है ठीक है चलो एग्री हो गया, नाथन गैरेडेब जा रहा है मिलने और जैसे ही वापस आओगे मुझे इस पूरे मैटर की रिपोर्ट आप देना। I'll see to that, said the American. तो अमेरिकन कहता है नहीं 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 वो मैं देख लूंगा। लाइक अमेरिकन थोड़ा सा इग्नोर, हटाने की कोशिश कर रहा है शर्लॉक होम्स और डॉक्टर वॉटसन को और कहता है हाँ हाँ जो भी रिपोर्ट होगा I will see to that, मैं देख लूंगा।
Well, he added, looking at his watch, I'll have to get on. I'll call tomorrow, Mr. Nathan, and see you off to Birmingham. Coming on my way, Mr. Holmes? Well then, goodbye, and we have and we may have good news for the tomorrow night. तो फिर जॉन गैरेडेप कहते हैं अपनी घड़ी देखी, अरे अरे मुझे बहुत लेट हो रहा है, चलो मैं निकलता हूँ। मिस्टर होम्स आप आ रहे हो मेरे साथ? नहीं, चलो ठीक है मैं निकलता हूँ, मेरे को थोड़ा सा काम है। एंड हमको डेफिनेटली कल एक गुड न्यूज़ मिलेगी कि हावर्ड गैरेडेप मान गया है और हम, हमको पाँच मिलियन डॉलर सबको ईच वन ऑफ अस को मिलेगा। और वो निकल जाता है गुड बाय बोल के। I noticed that my friend's face cleared when the American left the room and the look of thoughtful perplexity had vanished. Perplexity का मतलब क्या होता है? कंफ्यूजन, जो उसके दिमाग में कंफ्यूजन था शर्लॉक के। वैनिश्ड यानी गायब हो जाना। तो आए कौन है? डॉक्टर वॉटसन। तो डॉक्टर वॉटसन कहते हैं कि मैंने उसी वक्त अपने फ्रेंड शर्लॉक होम्स के फेस पे वो जो परप्लेक्सिटी, वो जो कंफ्यूजन था थोड़ी देर पहले, जो वो एकदम बिल्कुल नम हो गया था कि अरे इसने क्यों बताया जॉन गैरेडेप को कि मैं आ रहा हूँ यहाँ मिलने, वो सारा कंफ्यूजन अब जैसे ही जॉन गैरेडेप वहां से गया उसके दिमाग से निकल गया, यानी कि कुछ ना कुछ क्लू या लिंक मिली है यहाँ पे शर्लॉक होम्स को। I wish I could look over your collection Mister Garrideb, said he. तो शर्लॉक होम्स नाथन से बोलता है अरे काश मैं आपके पूरे पूरे कलेक्शन को देख पाता। In my profession all sorts of odd knowledge comes useful and this room of yours is a store house of it. तो शर्लॉक होम्स कहता है कि मेरा जो प्रोफेशन है डिटेक्टिव का, इसमें कोई भी चीज़ की जो नॉलेज होती है वो कहीं ना कहीं डेफिनेटली काम आती है, और आपका कमरा तो एक म्यूजियम है इतनी अजीबो-गरीब और इतनी नई नई चीज़ों का, और ये तो स्टोर हाउस है, तो मेरी इच्छा है कि मैं एक बार आपके इस पूरे कमरे को ज़रूर देखूँ। Our client shone with pleasure and his eyes gleamed from behind his big glasses. तो वो जो क्लाइंट है यानी जो नाथन गैरेडेप है उसके बड़े-बड़े, आ, ग्लासेस के पीछे उसकी आंखें शाइन कर रही थी और वो कहता है मतलब खुश होगा कि हाँ हाँ मतलब आओ भाई देखो। I'd always heard, sir, that you were a very intelligent man, said he. I could take you round now if you have the time. तो नाथन कहता है सर, शर्लॉक सर, मैंने आपके बारे में बहुत अच्छा अच्छा सुना और ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात होगी कि आप मेरा इस कलेक्शन को देखें। अगर आपके पास टाइम है तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ पूरा अपना collection. Unfortunately, I have not, but these specimens are so well labeled and classified that they hardly need your personal explanation. If I should be able to look in tomorrow, I presume that there would be no objections to my glancing over them. <coughs> तो शर्लॉक होम्स कहता है अरे अनफॉर्चुनेटली मेरे पास टाइम नहीं है अभी, लेकिन अगर आप बुरा ना माने तो कल जब आप यहाँ से चले जाएंगे हावर्ड गैरेडेप से मिलने, तो मैं और वॉटसन यहाँ आ जाएंगे और आपकी जितनी भी चीज़ें हैं उनके नीचे सबके नीचे इतना बढ़िया सब लेबलिंग लगी हुई है कि हमें आपके कोई पर्सनल explanation की भी ज़रूरत नहीं कि आप आओ और हम एक्सप्लेन करो कि ये पर्टिकुलर चीज़ क्या है, वो खुद हम समझ लेंगे। अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो कल हम आके क्या ग्लैंस यानी क्या पूरा देख सकते हैं आपका पूरा कलेक्शन।
None at all. You are most welcome. The place will, of course, be shut up, but Mrs. Saunders in this basement up to four o'clock and would let you in with her key. <coughs> तो वो क्या बोलता है, नहीं नहीं मुझे क्या दिक्कत हो सकती है, मोस्ट वेलकम, आप बिल्कुल आ सकते हैं और मेरा कलेक्शन देख सकते हैं। और ये जगह बंद रहेगी तब, क्योंकि मैं नहीं रहूँगा, मैं बर्मिंघम जा, जाऊँगा मिलने हावर्ड से, लेकिन जो मिसेस सॉन्डर, सॉन्डर्स हैं, यहाँ के जो केयर टेकर हैं, आप वो चार बजे तक यहाँ पे रहेंगी, आप बोल देंगे तो वो आपको कीज दे देंगी, चाबी दे देंगे, तो आप खोल के अंदर आके देख सकते हो। Well I happen to be clear tomorrow afternoon. तो होम्स कहता है हाँ आ, मुझे कल दिन तक आफ्टरनून तक क्लियर पता चल जाएगा कि मेरे पास टाइम है नहीं है, या मैं आ रहा हूँ नहीं देखने, मैं बता दूंगा। If you would say a word to Mrs Saunders it would be quite in order. By the way who is your house agent? फिर वो कहता है कि आप बस मिसेस सॉन्डर्स को अभी बता दो कि हम लोग कल आने वाले हैं, तो सब चीज़ें ऑर्डर में रहेंगी ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि चाबी कहाँ है ये वो, आप पहले से उनको बता दो कि कल हम इतने बजे आएंगे। बाय द वे अब एक क्वेश्चन और पूछता है होम्स नाथन से, who is your house agent, यानी ये इस घर का मकान मालिक कौन है, लैंडलॉर्ड कौन है, क्योंकि किराए पे रह रहा है वो पाँच साल से नाथन उस घर में, तो कह रहा है who is the house agent, agent कौन है यहाँ का। Our client was amazed at the sudden question. तो जो क्लाइंट है यानी जो नाथन है वो थोड़ा सा अमेज हो गया कि ये मुझे एजेंट यानी इस मकान के मालिक के बारे में क्यों पूछ रहे हैं। Holloway and Steele in the Edgware Road, तो वो कहता है पास ही में एडगवेयर रोड है, वहाँ पे हॉलोवे और स्टील नाम के दो लोग हैं, ये इस घर के एजेंट हैं। बट वाई, तो पूछता है मुझसे क्यों पूछ रहे हो हाउस एजेंट के बारे में। I am a bit of archaeologist myself when it comes to houses, said Holmes laughing. I was wondering if this was Queen Anne or Georgian. तो वो कहता है कि मैं तो खुद ही एक आर्कियोलॉजिस्ट हूँ। अब यहाँ पे ना हंसते हंसते अंदर ही अंदर कुछ मिस्चीवियस स्माइल देते हुए होम्स कहता है अरे जब घरों की बात आती है ना <coughs> तो मैं तो खुद ही एक आर्कियोलॉजिस्ट हूँ, यानी a person who studies history of sites and physical remains. Archaeologist वो इंसान होता है जो किसी भी जगह की हिस्ट्री या इतिहास के बारे में जानने में इच्छुक रहता है या वहाँ से पड़ी हुई पुरानी चीज़ों के बारे में, ऑल दीज थिंग्स। तो वो कहता है मैं तो खुद ही एक आर्कियोलॉजिस्ट हूँ जब घरों की बात आती है, और फिर वो हंसने लगता है। वो कहता है कि आपका घर इतना पुराना है कि ऐसा लगता है कि क्वीन एन या जॉर्जियन ने, उस ज़माने के लोगों ने आपका ये इतना पुराना घर बनाया है। तो मुझे हाउस एजेंट से मिलने में इंटरेस्ट है। जॉर्जियन बियॉन्ड डाउट, तो यहाँ पे क्या बोलता है नाथन, जॉर्जियन, हाँ उस ज़माने का जॉर्जियन जो घर बनाना था, बियॉन्ड डाउट यानी कि इसमें तो कोई संदेह नहीं है कि उस ज़माने से ये घर हो सकता है कि इतना पुराना ये मेरा घर है। <coughs> Really? I should have thought a little earlier. However, it is easily ascertained. Well, goodbye, Mr. Garrideb, and may you have every success in your Birmingham journey. तो वो कहता है होम से, अच्छा सच में उतना पुराना घर है, चलो मेरे को उसके बारे में पहले सोचना था कि आपका घर देखूं, पर कोई बात नहीं, गुड बाय, कल आपकी बर्मिंघम की जो जर्नी है बहुत अच्छी रहे <coughs> एंड गुड बाय। और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं।
The house agents was close by, but we found that it was closed for the day. So we made our way back to Baker Street. It was not till dinner after the Holmes reverted to the subject. Reverted यानी केम बैक, यानी इस टॉपिक पे वापस से आके आपने बात करी। तो अब जो इस घर का, नाथन के घर का जो हाउस एजेंट था, उसका घर एडगवेयर स्ट्रीट में पास में ही था। तो इन लोग, ये लोग वहाँ एजेंट के घर उससे मिलने गए, लेकिन उस दिन के लिए उनका घर बंद था, सिर्फ उस दिन के लिए। तो इन्होंने सोचा चलो वापस हम अपने घर जाते हैं जो कि बेकर स्ट्रीट में। और फिर अभी डिनर का टाइम भी नहीं हुआ था घर पहुँचने के बाद कि जो होम्स है उसने वापस रिवर्ट हुआ इस सब्जेक्ट पे यानी इस टॉपिक पे, ये गैराडेब्स वाले टॉपिक पे, और वापस से उसने बात करना स्टार्ट करी इसके बारे में डॉक्टर वॉटसन से। Our little problem draws to a close, said he. No doubt you have outlined the solution in your mind. तो होम्स कहता है कि जो हमारी ये लिटिल प्रॉब्लम थी जहां हम कंफ्यूजन थे, ड्रॉज टू अ क्लोज यानी कि हम बस अब सच्चाई के और पूरे मैटर के बस थोड़ा ही दूर है, थोड़ा ही पास है। तो वॉटसन कहता है कि कोई नो डाउट, कोई संदेह नहीं है इस बात में कि तुमने डेफिनेटली शर्लॉक अब तक तो अपने माइंड में सोल्यूशन भी निकाल लिया होगा इस प्रॉब्लम का। I can make neither head और नॉर टेल ऑफ it. तो होम्स कहता है हाँ, लेकिन मैं, मुझे ना इस बात का ना सर दिख रहा है ना टेल यानी पैर दिख रहा है, यानी कि मैं स्टार्टिंग और एंड तक नहीं पहुंच पा रहा हूँ, बीच में ऐसा लग रहा है घूम रहा हूँ इस पूरे मैटर में। The head is surely clear enough and the tail we should see tomorrow. तो शर्लॉक कहता है जो हेड है यानी कि जो शुरुआत है इस सब चीज़ों की, वो सब कहीं ना कहीं मैं थोड़ा बहुत क्लियर हूँ, लेकिन जो टेल है यानी कि जो अंत है, जो एक्चुअल चीज़ सच्चाई है, वो हमें कल क्लियर हो जाएगा जब नाथन गैरेडेब हावर्ड से मिलके वापस आएगा। Did you notice nothing curious about the advertisement? फिर होम्स पूछता है वॉटसन से कि वो जो एडवर्टीजमेंट हमने पढ़ा था हावर्ड गैरेडेब के बारे में, क्या उसमें तुमने क्यूरियस कुछ अजीब चीज़ें देखी? क्या उसमें क्या क्या चीज़ें थी उस एडवर्टीजमेंट में? तो I saw the word plough was misspelled. तो यहाँ पर अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे हमको क्या बताता है वॉटसन, वॉटसन बोलता है शर्लॉक से कि जो वर्ड था प्लो वो मिसस्पेल्ड था, यानी कि न्यूज़पेपर में ये जो वर्ड था प्लो उसकी स्पेलिंग गलत लिखी है। प्लो की स्पेलिंग होती है P L O U G H और न्यूज़पेपर में लिखी थी पी एल ओ डब्ल्यू एस। तो कहता है कितनी अजीब बात है, इतना बड़ा न्यूज़पेपर और इतनी बड़ी मिस्टेक करी उसने, न्यूज़पेपर में कोई स्पेलिंग एरर्स थोड़ी होते हैं। तो कहता है मेरे को बहुत अजीब चीज़ लगी। तो शर्लॉक बोलता है ओ you did notice that did you? कहता है अरे वॉटसन तुमने नोटिस कर लिया, मुझे लगा तुमने किया ही नहीं होगा, या तुमने भी नोटिस कर लिया। Come Watson you improve all the time. तो कहता है चलो वॉटसन बढ़िया है, तुम धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे हो मेरे साथ रह रह के। Yes it was bad English but good American. तो शर्लॉक कहता है हाँ English तो इसमें गलत लिखी थी, मिस्टेक्स थी, लेकिन बहुत अच्छी अमेरिकन लैंग्वेज आप उसमें पढ़ सकते हो। That is the printer had set up as received. <coughs> तो कहता है ये जो न्यूज़पेपर की कटिंग थी प्रिंटर में वैसी ही प्रिंट हुई जैसी उसको प्रिंट करने के लिए बोली गई, यानी जिसने ये प्रिंट करवाया होगा पूरा जैसा उस इंसान ने प्रिंट करने को बोला होगा प्रिंटर ने वैसा निकाल दिया होगा। यानी जो इंसान ने ये प्रिंट किया है वो कहीं ना कहीं अमेरिकन है, यानी वो जॉन गैरिडेब पे क्या कर रहा है, शक कर रहा है। देन द बकबोर्ड्स, फिर वो कहता है कि जो बकबोर्ड्स लिखा था, बकबोर्ड्स इस तरीके से कहाँ लिखा जाता है, अमेरिकन लैंग्वेज में लिखा जाता है, और यहाँ की जो न्यूज़पेपर होता है वो बकबोर्ड्स पूरा ऐसे लगता है, लिखता है। यानी ये लंदन का बकबोर्ड है और ये जो लिखा हुआ है ये अमेरिकन लैंग्वेज का बकबोर्ड लिखा है। तो कहता है ये भी गलती देखी मैंने। And artesian wells are commoner with them than with us. Artesian wells क्या होते हैं, ये जो आप देख रहे हो इसको आर्टिशियन वेल कहते हैं। Wells from which water flows under natural pressure without pumping. तो ये ऐसे वेल्स होते हैं जिसमें नेचुरली नेचुरल प्रेशर से पानी निकलता है, आपको अलग से कोई मोटर की पंपिंग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो, अ, अ, होम्स कहता है कि जो आर्टिशियन वेल्स है ये काफ़ी कॉमनर, कॉमनर यानी काफ़ी कॉमन है विद देम यानी अमेरिकन्स के साथ, हमारे साथ या हमारे इंग्लैंड में यहाँ पे इतनी कॉमन चीज़ नहीं है ये। तो ये चीज़ भी अमेरिकन से रिलेटेड आती है। It was a typical American advertisement but purporting to be from an English firm. Purporting का मतलब क्या होता है? Appearing falsely. तो होम्स कहते हैं कि ये क्लियरली दिख रहा है कि ये जो है न्यूज़पेपर की जो ये रिपोर्ट थी, क्लिपिंग थी, ये प्योरली अमेरिकन थी, लेकिन ऐसा दिखाया गया बस इसमें अलग-अलग चीज़ें लिख के कि ये कोई English फर्म है, हावर्ड गैरेडेब की जो फर्म है जो ये सारी चीज़ें बनाता है बिजनेस, ये कोई English यानी कोई लंदन का इंसान है और ये पर्पोर्ट करा गया है, यानी कि ये झूठी, अ, न्यूज़पेपर की क्लिपिंग बताई गई है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। What do you make of that? तो होम्स पूछता है तुम्हें इससे क्या समझ में आता है? हम्म, वॉटसन, मैंने जो इतना नोटिस किया, what do you make of that? I can only suppose that this American lawyer put it in himself that, uh, what was, uh, what his object was, I fail to understand. तो ये चीज़, ये चीज़ भी होम्स ही कहता है कि <coughs> मैं सिर्फ ये सपोज करता हूँ कि जो अमेरिकन लॉयर है ही पुट इट हिमसेल्फ, यानी उसने ये खुद ही न्यूज़पेपर की क्लिपिंग लिख दी है और इन सब के पीछे उसका ऑब्जेक्ट, उसका मकसद क्या है वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये सॉरी, ये चीज़ें सब डॉक्टर वॉटसन ही कह रहे हैं, डॉक्टर डब्ल्यू यानी डॉक्टर वॉटसन ने कहा ये सब। अब होम्स बोलता है well there are alternative explanations, anyhow he wanted to get this old, good old fossil up to Birmingham. तो होम्स कहता है हाँ बहुत सारे ऑल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस हो सकते हैं इस बात पे, यानी इसने ऐसा क्यों किया इसके कई रीजंस हम निकाल सकते हैं, लेकिन एक बात तो क्लियर है कि ये जो ओल्ड फॉसिल है, गुड ओल्ड फॉसिल है, यानी कि जो नाथन गैरेडेब के लिए बोल रहे हैं कि जो हड्डियों का ढांचा है, बूढ़ा आदमी है, इसको किसी ना किसी तरह मकसद था जॉन का कि इसको बस बर्मिंघम भेजो, ये उसका मोटिव था। ये तो मुझे पक्की बात समझ में <coughs> आ गई है।
That is very clear. I might have told him that he was clearly going on a wild goose chase, but on second thoughts it seemed better to clear the stage by letting him go. Tomorrow, Watson, well, tomorrow will speak for itself. तो होम्स कहता है कि मुझे ऐसा लग रहा था कि बेचारा ये वाइल्ड गूस चेज, यानी कि ऐसा लग रहा था कि ये जो बेचारा नाथन गैरेडेब है इसको बकरा बना के वहाँ भेजा जा रहा है, शायद इसको कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो, ये मुझे अंदर ही अंदर लग रहा था। लेकिन मुझे फिर भी लग रहा था कि नहीं, ये जा रहा है तो उसको जाने दो, क्योंकि अगर ये जब तक जाएगा नहीं तब तक कोई प्रॉब्लम या कोई सोल्यूशन हमारे प्रॉब्लम का नहीं निकलेगा। फिर वो कहता है वॉटसन कल, tomorrow, tomorrow will speak for itself, कल के कल हमें देखना पता चल जाएगा कि आखिर सच्चाई है क्या, और हमको क्लियरली पता चल जाएगा कि जॉन गैरेडेब है कौन और चाहता क्या है। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे ये समझ में आ गया था कि जो जॉन गैरेडेब है वो किसी न किसी तरह नाथन गैरेडेब को उसके कमरे से बाहर निकाल के कहीं दूर भेजना चाहता था, क्योंकि कहीं ना कहीं उस कमरे में कुछ राज हुआ। वो अपना रूम छोड़ता नहीं था और जॉन गैरेडेब उस कमरे में शायद आके अपना काम नहीं कर पाता होगा, तो इसलिए वो चाहता होगा कि नाथन यहाँ से निकले ताकि जॉन अंदर आए उस कमरे में, उस जगह, ताकि वहाँ पे कुछ हो सकता है सीक्रेट पैसा हो या कुछ इस तरीके की चीज़ हो जो सिर्फ जॉन को पता है। तो बस यही बात अब पता लगानी थी हमारे Sherlock Holmes and doctor Watson को। सो, यहाँ पर मैं फिनिश करती हूँ अपना पार्ट टू और अब मैं आगे की स्टोरी कंटिन्यू करूंगी हमारे last part of the story में, यानी कि पार्ट नंबर थ्री में। So do not forget to watch our part three of the story. तब तक के लिए bye bye and take care.